Hello Students, Welcome to Lakshya Academy तो बच्चो मैं आज आपके सामने डिस्कस कर रहा हूँ कि आज पंजाब स्कूल एज्जुगेशन बोर्ड 2019 इजाम की डिस्ट आ चुकी है 11.1.2019 को जो कि 10th और 12th क्लास के बोर्ड के लिए बहुत जाना इंपोर्टन है तो इसके बाद मैं आपके सामने पंजाब स्कूल एज्जुगेशन बोर्ड की 10th क्लास की डिस्टिर की बारे में डिस्कस करूँगा कि 10th क्लास की जो इजाम स्टार्ट होने हैं वो 15 मार्च से स्टार्ट होंगे तो students 10th क्लास के जो पेपर है सबसे पहला जो पेपर है उसका 15 मार्च को है उसका पंजाबी A का पेपर है जो की शुक्रवास से स्टार्ट होने वाले हैं तो उसके बाद second जो paper है उसका 18th March को है English का जो कि Monday को होना है इसमें आपको दो दिन की छुटी दी गी है उसके बाद पंजाबी बी का paper है 19 तरिक को जो कि मंगलवार को होने वाला है उसके बाद mathematics का paper है 22 March को जो कि शुक्रवार को है students, बच्चो math के paper के अंदर सिर्फ आपको दो ही छुटी मिली है तो आपको अभी से ही math के paper में थोड़ा time ज़्यादा लगाना पड़ेगा उसके बाद जो पंजाबी नबर पर होना है वो science का paper है 25 तरिक को मंडे को उसके बाद हिंदी का paper है 27 तरिक को बुद्वार को फिर उसके बाद 7th paper जो होना है आपका computer science का 28 तरिक को है वीरवार को उसके बाद संस्क्रित का paper है 29 तरिक को शुक्रवार के दिन फिर social science मतलब समा आप अभी से ही स्टार्ट कर दीजिए उसके बाद लास्ट पर जो आपका है फिजिकल एजुगेशन का वो दो तरीक हो हैं मंगलवार के दिन तो आप स्टुडेंट्स इस टैंथ क्लास की बोर्ड की डेशिट को आप पंजाब स्कूल एजुगेशन बोर्ड की वेबसाट पर को बि cannis थ Beim इंजानम की की जी डेशिट है वह कर से पंद मैंने बनाइए इसके लेफ्ट एन साइट पे तो मैंने सॉंस्याइंस वालों की डेशिट नहीं और इसके राइट-एन साइट वालों मैंने कॉम्रस ग्रुप की 만들어 बनाई तो देखिए इसमें जो जनरल जो इसमें है जो आपका फर्श पेपर होना है 12th क्लास वालों का वह एक मार्च साइंस ग्रूप में फिजिस का पेपर है आठ तरीकों जो की शुक्रवर्ण को होना है लेकिन आठ तरीकों कोमर्स वालों ग्रूप का बिजनस टड़ी का पेपर है उसके बाद 15 तरीकों कंप्यूटर अप्लिकेशन का पेपर है सेम पेपर है यह दोनों का जिसने ने चोईस में लिया है उनके लिए पेपर होगा कंप्यूटर अप्लिकेशन का फिर उसके बाद 19 तरीक को है फीजिकल एज्यूगेशन का जो आके मंगलवार के दिन होने वला है दोनों का सेम है साइंस ग्रूप में भी और कॉमर्स चूटिया है क्योंकि को कंप्यूटर एप्लिकेशन फिजिकल एजिकेशन कई बच्चों नहीं रखी होती है तो मतलब आपके बाद आठ चूटिया मिलेगी अकाउंट एंसे की वेपर में और इसके बाद 25 तरीक वेपर होना है एक नोमिस का और इधर होड़ा है आपके बा इसके लिए पूरा जो लगाना पड़ेगा मैथ के लिए क्योंकि एक दिन के अंदर बिल्कु त्यारी नहीं होती है तो इसके लिए आपको बहुत ही ज्यादा स्टेजिजी मनानी पड़ेगी अपनी प्लैनिंग के अंदर उसके बाद लास्ट पिपर जो होना है वो कंप्य प्यूटर सेंचे पर 27 तरीक होगा यह की लाश्ट पिपर होगा आपका इसके बागर मैं आपको डवाइस देता हूं थोड़ी सी अकी जैसे कि मैं बात करता हूं कि अगर आप आप त्यारी अभी आप इसके लिए त्यारी अभी से स्टार्ट कर दीजिए जैसे मैं डेली की देख लो कि टोपिक कितने है उस टोपिक आप एक टोपिक ले हो दो टोपिक ले सकते हो तो इन टोपिक कि आप दो दो तीन तीन सम को आप रिवाइस कीजिए जितने अगर आप कोशन को रिवाइस करोगे उसके पहले सबसे पहले आप क्या करो उसके मैंतर को समझो कि इसमे आपकी capacity है capability है कि आप एक दिन के अंदर इतना आप इस topic को आप कवर कर सकते हो तो आप अपनी planning के coding आप इन आने वाले दिनों के अंदर ऐसी strategy त्यार कीजिए तक कि आपके सारे topic क्या हो जाए cover हो जाए आप अपनी मेहनत को बहुत कीजिए ताकि पेपर के अंदर जो छूटी है बहुत ही कम है एक दो दो छूटियों से बात नहीं मनती है इसके लिए आपको अभी सी start करनी पड़ेगी त्यारी और इसके बाद आगर आपके topic कवर हो जाते हैं अगर आपने complete कर लेते हैं कर लेते हो उसके बाद आपको लगता है कि मुझे सेंपल पर भी त्यारी करनी है तो सेंपल पर के लिए आप बजार में ओस्वाइल के या अरियंत के पेपर आप ट्राई कर सकते हो या मार्केटिम में बहुत ज्यादा पेपर आते हैं सेंपल पर आप पेपर को आप reverse कर सकते हो लेकिन इन पेपर को आप आपने revise इस त्रीक के से करना है कि आपको पेपर में तीन घंड़े क समय मिलता है तो आपने time के coding इन पेपर को solve करना है अगर आप कोशिश करो कि ये पेपर ये पेपर जो है 2 Yo I आपके पास अद्धे हंटा का टाइम बचेगा वो आप चैकिंग के लिए कर सकते हो अगर कोई कोशन आपको मीज आपता नहीं है उसके लिए आप टाइम निका सकते हो यह जो आप अगर आप धाई गंटे के अंदर फेपर को पूरा कंप्लीट करते हो तो यह आपको फाइनल और उस चार्ट को आप अमनी study room में जहां आप study करते हो वहाँ पर उसके सामने दिवार पर चिपका लीजिए ताक कि वह आपको हर रोज नजर आए ताक कि आप उसको पढ़ सको और आपके वह दिमाग में फार्मुले याद रहे और वेप्रगंदर आप question को easily solve कर सको तो students लास्ट में मैं सिर्व आपके लिए धे सारी विशिश देता हूँ खुब मेहनत करो study करो और अच्छे अच्छे मांक से लेकर आओ ताक कि आपका खुद का नाम रोशन हो सके अगर आपका नाम रोशन होगा तो आपके mom dad का भी नाम रोशन होगा इसके साथ आप teacher का नाम भी रोशन होगा और स्कूल का नाम भी रोशन होगा so wish you all the best students लक्ष अकाडमी से महिस सर थैंक यू